हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि हम जेपीजी फाइल को पीडीएफ फाइल में किस प्रकार से बना सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि हमारे पास में कोई डॉक्यूमेंट की जेपीजी फाइल है, अगर हम उसे व्हाट्सएप की गैलरी से सेंड करते हैं तो उसकी क्वालिटी डाउन हो जाती है और वर्ड क्लियर दिखाई नहीं देती। लेकिन हम जेपीजी फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट करके, यानी जेपीजी फाइल को पीडीएफ बनाकर किसी को डॉक्यूमेंट की मदद से सेंड करें तो उसकी क्वालिटी डाउन नहीं होगी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम अपनी जेपीजी फाइल को पीडीएफ बनाने के लिए एक ऐप का यूज करेंगे। उसके लिए हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। प्ले स्टोर ओपन होने के बाद आप सर्च में जाएंगे और सर्च में डालेंगे PDF maker. PDF maker पर ओके करेंगे और जैसे कि आप थर्ड नंबर पर देख सकते हैं इमेज टू पीडीएफ कन्वर्ट, इसको हम ओके करेंगे। ओके करने के बाद दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल के अंदर ओपन आ रहा है, क्योंकि दोस्तों मैंने इसे पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ है। आप यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लें और इंस्टॉल होने के बाद में आप यहाँ से ओपन करेंगे और सिलेक्ट इमेज, सिलेक्ट इमेज पे हम ओके करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ परमिशन मांग रहा है, allow image to PDF convert to access photo and media on your device. तो यहाँ से इसे अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे गैलरी की कुछ पिक्चर मेरी स्क्रीन पे शो कर रहा है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ पिक्चर मैंने बच्चों की बुक से क्लिक की हैं, जिससे मैं जेपीजी फाइल को पीडीएफ में बनाकर बता सकूं। तो दोस्तों जैसे कि मैं एक इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूं, दो को भी सिलेक्ट कर लेता हूं, तीन को सिलेक्ट कर लेता हूं और चार को, यानी कि मैंने चार इमेज को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद जैसे कि आप नीचे आओगे इम्पोर्ट, यहाँ पे इसे ओके करेंगे। ओके करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ नीचे क्वालिटी दी हुई है, तो यहाँ से हम अपनी डॉक्यूमेंट की क्वालिटी के हिसाब से उसे सेट कर सकते हैं। ये अभी ओरिजिनल है। डॉक्यूमेंट पे जाता हूँ तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से ये क्लियर हो चुकी है। इमेज पे जाता हूँ और इस प्रकार से आप अपनी डॉक्यूमेंट के हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं डॉक्यूमेंट पे यानी कि इसको सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ से इसे डन कर देता हूँ। डन करने के बाद यहाँ पर कुछ थोड़े टाइम के लिए प्रोसेस चलेगी। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद कन्वर्ट टू पीडीएफ, इस पर हम ओके करेंगे और जैसे कि आप देख सकते हैं पीडीएफ फाइल नेम, यहाँ से आप अपनी फाइल का नाम भी दे सकते हैं। जैसे मैंने दे दिया। अगर आप अपनी पीडीएफ फाइल में पासवर्ड को इंटर करना चाहते हो तो पासवर्ड पर ओके करेंगे और पासवर्ड ओके करने के बाद यहाँ से आप अपना पासवर्ड भी दे सकते हैं। जैसे कि आप अपनी पीडीएफ को सिक्योर रख सकते हो। जैसे कि हमारे पास कोई ऐसा इंपॉर्टेंट डाटा यानी कि इंपॉर्टेंट जेपीजी फाइल है जिसे हम पीडीएफ बनाकर किसी को भेजना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि बिना पासवर्ड के वहाँ ओपन ना हो, इसलिए इसे हम पासवर्ड का यूज करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे फोर टाइम जीरो का यूज किया और कन्वर्ट कर दिया। कन्वर्ट करने के बाद दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कन्वर्ट टू पीडीएफ सक्सेसफुल, यानी कि हमारी फाइल बनकर कंप्लीट हो चुकी है। दोस्तों यहाँ से भी आप अगर शेयर करना चाहते हो यानी कि सेंड करना चाहते हो तो शेयर पे जाएंगे और एक व्हाट्सएप पे शेयर कर देता हूँ MBTECH और इसे सेंड कर देता हूँ।
जैसे कि देख सकते हैं मेरी पीडीएफ यहाँ से सेंड हो चुकी है। दोस्तों हमने पीडीएफ फाइल बना दी है। अब हम अपनी पीडीएफ फाइल को ओपन करके देखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम पीडीएफ फाइल को ओपन करेंगे। तो जैसे ही मैं व्हाट्सअप से ही ओपन कर लेता हूँ गैलरी की अपेक्षा में, तो व्हाट्सअप को ओपन किया मैंने और MBTech पे डाली थी। जैसे कि पीडीएफ जीरो वन जो कि हमने फाइल को नाम दिया था, इसको हम ओके करेंगे। पीडीएफ टूल किट इस पर ओके करेंगे। ओके करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यानी कि हमने अपनी पीडीएफ फाइल को ओपन करने की कोशिश की तो वहाँ पासवर्ड मांगने लगा। तो इस प्रकार हम अपनी फाइल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो हम अपने पासवर्ड इंटर कर देते हैं और इंटर करने के बाद ओके कर देंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी पीडीएफ फाइल बड़ी आसानी से बनकर तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों आप भी इस ऐप की मदद से अपने मोबाइल से जेपीजी फाइल को पीडीएफ फाइल में बड़ी आसानी से बना सकते हैं।